Coal mines regulation 2017 27 नवंबर 2017 रेगुलेशन नंबर 27
रेगुलेशन 27 manager की योग्यता और नियुक्ति Qualification and appointment of manager. एक कोई भी माइंस तब तक खोली, चलाई या पुनः खोली नहीं जाएगी जब तक उसके लिए इन रेगुलेशंस में दी गई योग्यताओं वाला बाकायदा नियुक्त किया गया मैनेजर न हो। दो कोई व्यक्ति मैनेजर के रूप में तभी कार्य करेगा या नियोजित एम्प्लॉय किया जाएगा जब वह तेईस वर्ष की आयु का हो गया हो और खान के मालिक या एजेंट से वेतन पाता हो और सीधे उनके प्रति उत्तरदायी हो।
तीन सब रेगुलेशन फोर के प्रावधानों के अधीन रहते हुए कोई भी व्यक्ति नीचे की टेबल में क्वालिफाइड मैनेजर कार्य करेगा। underground mines के लिए एक underground mines एम यदि प्रोडक्शन 2500 टन से ज़्यादा है to manager first class manager certificate unrestricted वाला होगा। टू और underground mines में प्रोडक्शन 2500 टन तक है टू manager First class या Second Class Manager Certificate unrestricted वाला होगा। तीन सब रेगुलेशन फोर के प्रावधानों के अधीन रहते हुए कोई भी व्यक्ति नीचे की टेबल में क्वालिफाइड मैनेजर कार्य करेगा। opencast mines के लिए एक opencast mines एम यदि प्रोडक्शन 20,000 क्यूबिक मीटर पर से ज़्यादा है to manager first class manager certificate वाला होगा। टू और opencast mines में प्रोडक्शन 20,000 क्यूबिक मीटर तक है टू manager First class या Second Class Manager Certificate वाला होगा। परंतु जिस खान में underground और opencast दोनों प्रकार की workings हों, उसका मैनेजर ऐसा अपॉइंट किया जाएगा जिसके पास First Class Manager का ऐसा सर्टिफिकेट हो जो opencast के लिए सीमित नहीं है, not restricted to open cast mines, चाहे उस माइंस का प्रोडक्शन कुछ भी हो। परंतु यह और कि जहां विशेष परिस्थितियां मौजूद हों, वहां चीफ इंस्पेक्टर लिखित आदेश द्वारा उपरोक्त से भिन्न शर्तों के साथ किसी खान में मैनेजर की नियुक्ति की अनुमति दे सकता है। चार जहां सब रेगुलेशन थ्री के अधीन First या Second Class Manager Certificate वाला व्यक्ति मैनेजर नियुक्त किया गया है, उस माइंस में अगले नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स के दौरान औसत उत्पादन कम रहने पर भी निम्नतर योग्यता वाले व्यक्ति को मैनेजर नियुक्त नहीं किया जाएगा जब तक कि चीफ इंस्पेक्टर की लिखित पूर्व अनुमति जिस पर उसके द्वारा लगाई शर्तें लागू होंगी न मिले। Thanks for watching videos. Please हमारे एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।